दोस्तों Total Solution Milan में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो है T D A seven three eight seven जो एम्पलीफायर है दोस्तों, कार डेक है उसके ऊपर। तो इस कार डेक में क्या प्रॉब्लम था, इसका बेस ट्यूब बज रहा था लेकिन दूसरा स्पीकर नहीं बज रहा था। तो कस्टमर ने इसके साथ छेड़खानी किया, उसके बाद ये बिल्कुल डेड हो गया दोस्तों। तो ये अभी लेके आया है मेरे पास। तो ये देखिए इसका जो स्ट्रिप है उसका बहुत सारा पिन जो है उखड़ गया है। तो ये स्ट्रिप मेरे पास अभी नहीं है, मैं इस स्ट्रिप को कैसे बनाता हूँ दूसरा स्ट्रिप से वो आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और इस आईसी को बोर्ड से कैसे निकालते हैं वो भी हम दिखाएंगे आयरन के मदद से, हॉट एयर गन के मदद से आप लोग इसको निकल सकते हो, लेकिन उसमें दूसरा पार्ट्स ख़राब होने की चांसेस रहता है। तो आज दिखाऊंगा मैं इसका जो स्ट्रिप है ख़राब हो जाता है, नहीं मिलता है, तो दूसरा कौन सा स्ट्रिप से इसका स्ट्रिप जो है वो बना सकते हो और इस आईसी को कैसे बोर्ड से रिमूव कर सकते हो दोस्तों। और इसका वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आ, इस वीडियो में अगर नहीं हो पाएगा तो मैं दूसरा वीडियो डालूंगा इसको कैसे आप रिपेयर करके बजा सकते हो। तो चलिए पहले स्ट्रिप को हम देख लेते। तो इसका जो स्ट्रिप है दोस्तों ये तो मेरे पास नहीं है, तो मेरे पास जो है जो पहले सीडी चलता था, सीडी वाला स्ट्रिप है। तो इसका पिन और इसका पिन लगभग सेम टू सेम है दोस्तों, लेकिन ये थोड़ा चौड़ा है। तो इसको हम क्या करेंगे, पहले वाला जो स्ट्रिप है उसके नाप के हिसाब से ही, चौड़ाई के हिसाब से ही इसको हम काट लेंगे कांची के मदद से, तो बिल्कुल ऐसा ही हो जाएगा। तो इसको काट के हम एक बार ट्राई कर लेंगे। तो ये देखिए ये बिल्कुल पिन जो है सेम टू सेम मिल रहा है, लेकिन थोड़ा सा बड़ा है। तो कांची के मदद से हम इसको काट लेंगे। काटने के बाद आ, बिल्कुल ये मिल जाएगा। आ, ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता करके सेम टू सेम आपको ऐसे करके काटना पड़ेगा इसको, स्ट्रिप को ऐसे करके आ, काट के आप आ, उस स्ट्रिप के जगह में ये वाला स्ट्रिप जो है वो लगा सकते हो। ये थोड़ा बड़ा होगा, आ, पहले वाला जो स्ट्रिप है वो बहुत ही छोटा रहता है एम्पलीफायर के हिसाब से, बिल्कुल छोटा रहता है, थोड़ा भी बड़ा नहीं रहता है क्योंकि वो ख़राब हो जाता है, डैमेज हो जाता है, तो उसका पिन निकल के हम फिर से लगा सके, तो ऐसा तो बड़ा नहीं होता है, इसलिए वो बिल्कुल ख़राब हो गया। तो ये देखिए, और अभी ये बोर्ड बिल्कुल पूरा शॉर्ट है, उसको हम कैसे चेक करते हैं, कैसे उसको रिपेयर करते हैं, वो भी आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन दोस्तों ध्यान से देखिए, क्योंकि बहुत सारा बंदा लोग कमेंट करते हैं कि इसको कैसे चेक करें, शॉर्ट है, इसमें लाइन नहीं आ रहा है, पैनल में लाइन नहीं आ रहा है, तो बहुत सारा रीज़न होता है, बहुत सारा कारण होता है। आ, तो इसको चेक करने के लिए हम सिंपल सा दिखाएंगे दोस्तों, कैसे इसका शॉर्टिंग चेक कर सकते हो, कैसे इसको रिपेयर कर सकते हो। तो ये देखिए बिल्कुल मेरा स्ट्रिप जो है तैयार हो गया, थोड़ा सा लंबाई में बड़ा हो गया, लेकिन ये बिल्कुल एकदम सेम टू सेम इसका पिन कनेक्ट है। तो इसको भी कनेक्ट करके देखेंगे। लेकिन ये वाला जो बोर्ड है दोस्तों ये शॉर्ट है, बारह वोल्ट इसमें कनेक्शन देने के बाद आईसी बहुत हीट हो रहा है दोस्तों। तो इसमें देखिए कंडेंसर का जो पॉजिटिव वाला लेगे तो उसमें मल्टीमीटर का एक प्रोब लगा के हम कंटिन्यूटी मोड में रख के चेक करते तो ये देखिए आईसी का ये वाला पिन जो है कंटिन्यूटी हमको मिल रहा है वन, तो मतलब वो वाला पिन पॉजिटिव है दोस्तों। आ, तो इसमें एक आईसी का कौन सा पिन पॉजिटिव है वो देखने का ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे करके इसको चेक कर सकते हो। उसके बाद ग्राउंड के साथ हम चेक करेंगे तो देखिए आईसी में वन फोर सेवन इतना ओम्स दिखा रहा है, तो मतलब इस इतना ओम्स दिखा रहा है, ग्राउंड के साथ शॉर्ट है। तो इस आईसी को अभी इस बोर्ड से हम उठाएंगे। तो इसको उठाने से पहले हम क्या करेंगे, अच्छा क्वालिटी का रंग को यूज़ करेंगे, रंगा को। तो अच्छा क्वालिटी का जो सोल्डर होता है दोस्तों, उससे पहले आईसी का लेग को हम सोल्डर कर लेंगे, बारी बारी करके एक एक करके अच्छे से हम सोल्ड कर लेंगे, क्योंकि पुराना जो रांगा होता है वो जल्दी से पिघलता नहीं है दोस्तों और बोर्ड का फॉइल उठ जाता है। तो हम इस वीडियो में दिखाएंगे आईसी को कैसे आप लोग रिमूव कर सकते हो, आ, सही से एक भी फॉइल नहीं उखड़ेगा और आयरन के मदद से ही आप इसको आसानी से उठा सकते हो दोस्तों, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। तो ये देखिए आईसी का जो ये बड़ा वाला लेग है उसके नीचे में आप स्क्रू ड्राइवर को रखिए और रांगा को हीट कीजिए। तो रांगा जब पिघल जाएगा आहिस्ता से ऊपर के तरफ आप पिन को खींचिए तो पिन निकल आएगा दोस्तों। ये देखिए आप स्क्रू ड्राइवर या ट्वीजर के मदद ले सकते हो, ट्वीजर से बहुत ही आसान होगा इसको खींच के बाहर निकालने में। तो हम पिन के लेग में आयरन को रखेंगे थोड़ा सा सोल्डर लगा के, उसके बाद इसको आहिस्ता करके ऊपर खींचेंगे तो ये देखिए निकल आएगा। तो हम वीडियो को स्किप नहीं करेंगे दोस्तों, पूरा एक एक पिन को उठा के दिखाएंगे आप लोगों के सामने। ये देखिए तो इस तरह आप अगर इसको उठाते हो तो आईसी अगर अच्छा रहता है तो आप रीयूज़ कर सकते हो आईसी को, आ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा दोस्तों। ये देखिए आप ऐसे करके इसको उठा सकते हो, एक एक करके पिन हम दिखाएंगे। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके आप ढेर सारा वीडियो है, तीन सौ बीस लगभग वीडियो है दोस्तों, वो देख के आप उसका लाभ उठा सकते हो। कुछ ना कुछ ज़रूर आप लोगों को सीखने को मिलेगा। ये हमारा दावा है, आप टेक्नीशियन हो या नॉन टेक्नीशियन हो उससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों। आप सब लोग देख सकते हो, सब लोग ही सीख सकते हो दोस्तों। थोड़ा सा नॉलेज आप लोगों को रखना पड़ेगा, आ, हर बात तो हम बता नहीं सकते दोस्तों।
तो देखिए इसको कैसे हम रिमूव करते हैं एक एक पिन को। एक एक पिन को ट्वीज़र के मदद से थोड़ा सा ऊपर के तरफ हम खींचेंगे। पहले रांगा को पिघलने देंगे, उसके बाद खींचेंगे तो बाहर निकल आएगा। जोर से नहीं खींचना है दोस्तों, रांगा को पिघलना है। उसके बाद पिन को ऊपर के तरफ आहिस्ता करके प्रेशर करना है। तो ये देखिए एक एक पिन सारा हमारा निकल गया। अभी दो तीन पिन ही बचा है। ये देखिए ऐसे करके आप बड़ा बड़ा लेग को उठा लीजिए, क्योंकि दोस्तों बहुत सारा टेक्नीशियन को भी प्रॉब्लम होता है और नॉन टेक्नीशियन को तो प्रॉब्लम होता ही है दोस्तों। इस बोर्ड को, बोर्ड से आईसी को उठाने के टाइम पे फॉइल वगैरह इसका जला देता है या ये ख़राब कर देता है या प्रिंट उखड़ जाता है दोस्तों, वो प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप लोगों के पास अगर हॉट एयर गन नहीं रहता है दोस्तों तो आप आयरन के मदद से इस तरह आप आईसी को रिमूव कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, थोड़ा सा टाइम इसमें लगेगा लेकिन ये सही से उखड़ जाएगा। तो देखिए सामने वाला जो भी बड़ा वाला पिन था हमने सारा इसको उठा दिया है दोस्तों। ये देखिए सारा अलग कर दिया है, इसमें कोई भी अभी बोर्ड में लगा हुआ नहीं है। तो इस आईसी को उठाने के बाद इस आईसी का जो छेद है दोस्तों उसको भी कैसे आप साफ कर सकते हो वो भी हम दिखाएंगे। तो दोस्तों ये आयरन थोड़ा ठंडा पड़ रहा है, इसमें हीट थोड़ा कम हो रहा है, तो मैं दूसरा आयरन का यूज़ करूँगा जो कि टेन वाट का एक आयरन होता है दोस्तों, वो बहुत ही हीट होता है, तो हम उसको आ, काम में लगाएंगे। ये देखिए आप ऐसे जो छोटा वाला लेग है दोस्तों, इसको ऊपर थोड़ा सा रांगा आप लगा दीजिए। उसके बाद आईसी को ट्वीजर के मदद से थोड़ा नीचे की तरफ आप खिसकाइए और रांगा को आहिस्ता आहिस्ता करके बिगलाइए। तो ये देखिए थोड़ा सा प्रेशर बनाना होगा इसी में, ज़्यादा प्रेशर नहीं बनाएंगे तो दिक्कत हो सकता है दोस्तों। थोड़ा सा प्रेशर बना के रांगा को एक साथ बिगलना है दोस्तों, आगे से पीछे की तरफ आयरन को हिलाना है दोस्तों। ये, ये देखिए ऐसे आहिस्ता आहिस्ता करके, तो आप देखोगे एक एक करके पिन जो है वो बाहर निकल रहा है दोस्तों, बहुत ही आसानी से ये बाहर निकल रहा है। तो ये देखिए बहुत ही आसान है। तो दोस्तों सारा पिन एक एक करके उड़ जाएगा दोस्तों, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता करके रांगा को पिघलना है। और दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छा क्वालिटी का रांगा यूज़ करना है, नहीं तो आप ऐसे उठा नहीं सकोगे। बहुत सारा बंदा लोग क्या करता है, आ, कम दाम का रांगा यूज़ करता है, तो उसमें क्या होता है वो अच्छे से पिघलता नहीं है और बोर्ड का फॉइल उखड़ जाता है। और दोस्तों आयरन का भी टेम्परेचर चाहिए, आयरन का भी टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए, नहीं तो ये नहीं निकलेगा। तो पहले वाला मेरे जो आयरन था वो, वो तो पैंतीस वाट का था टॉनी का, लेकिन उसमें भी सही से नहीं उखड़ रहा था।
मतलब सही से उठ नहीं रहा था, इसका पिन रंगा बिकल नहीं रहा था। तो ये मेरा हाथ से बना हुआ टेन वाट का आयरन है दोस्तों, एल्युमिनियम का बॉडी है। तो इसमें बहुत सारा हीट होता है दोस्तों। ये देखिए बहुत ही आसानी से हम इस आईसी को रिमूव कर लिया, एक भी फॉइल नहीं उखड़ा है। तो अब हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा जो रंगा है दोस्तों वो थोड़ा थोड़ा करके हम इससे बोर्ड से हम उसको साफ करेंगे। और दोस्तों एक बात का ध्यान ज़रूर रखिए, बोर्ड का फॉइल के ऊपर ज़्यादा प्रेशर मत बनाइए, क्योंकि आयरन हीट होता है और बोर्ड के फॉइल के ऊपर अगर ज़्यादा प्रेशर बनाते हैं आप तो फॉइल बिल्कुल ही उखड़ जाएगा दोस्तों। ये बिल्कुल ही सावधानी से करना पड़ता है, आहिस्ता आहिस्ता प्रेशर नहीं बनाना है दोस्तों, सिर्फ ऊपर इसको हिलाना है, हल्का सा प्रेशर करना पड़ेगा दोस्तों। आप देखिए इस तरह इस साइड में जो थोड़ा सा रंगा है, हम डिसोल्डर वायर के मदद से इसको थोड़ा थोड़ा करके हम साफ कर लेंगे। उसके बाद इस साइड से हम फॉइल को नहीं रांगा को नहीं उठाएंगे दोस्तों, बोर्ड को उल्टा कर लेंगे, उल्टा दिशा से हम इसका जो है रांगा को उठाएंगे, क्योंकि बोर्ड का जो पिछले हिस्से है वहीं पे फॉइल जो है मोटा वाला फॉइल है दोस्तों, वही से आपको इस बोर्ड को साफ करने में आसान होगा। तो ये देखिए बोर्ड को उल्टा कर लिया। अभी देखिए इसको हम कैसे एक एक करके पिन को हम साफ करेंगे। तो ये देखिए हम डिसोल्डर वायर को पकड़ के आहिस्ता आहिस्ता इस जो छेद है आईसी का इसके बोर्ड में, तो इसके ऊपर हम हिलाएंगे। उसके बाद रंगा तो बिगलता रहेगा और हाथ को हम झाड़ लेंगे, थोड़ा सा शोल्डर को झाड़ लेंगे डिसोल्डर वायर से। ये देखिए हम थोड़ा थोड़ा करके शोल्डर को झाड़ लेंगे, एक्स्ट्रा शोल्डर चला जाएगा। फिर आप जब लगाओगे तो बोर्ड से क्या होगा, शोल्डर जो है फिर डिसोल्डर वायर में आ जाएगा, फिर हम उसको झाड़ लेंगे। तो ऐसे करके आप रिमूव कर सकते हो। ये देखिए हम थोड़ा थोड़ा करके हाथ को झाड़ रहे हैं दोस्तों, एक्स्ट्रा शोल्डर को। ये देखिए एक एक्स्ट्रा शोल्डर जब पिघलता रहेगा तो उसको ऐसे करके झाड़ना है। तो ये देखिए एक एक पिन से ही से निकल जाएगा दोस्तों, फॉइल उखड़ेगा नहीं एकदम बिल्कुल। और दोस्तों जो छेद जो है रंगा नहीं उठता है वो छेद से ना, रंगा नहीं निकलता है, वो छेद क्लियर नहीं होता है, तो उसको भी आप कैसे ठीक से आप रंगा को उस छेद से उठा सकते हो वो भी हम दिखाएंगे। ये देख, देखते रहिए दोस्तों। ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता करके ये जो है बिल्कुल देखिए निचले वाला हिस्से में हमारा जो है बिल्कुल साफ हो गया। अब ऊपर वाला हिस्से में कुछ बाकी है अभी भी। तो ये देखिए आयरन को लगा के हम अच्छे से इसको ऊपर रगड़ेंगे, थोड़ा सा प्रेशर बना के, ज़्यादा प्रेशर नहीं देने का है दोस्तों। सिर्फ रांगा आएगा और रांगा को झाड़ लेंगे, रांगा आएगा और उसको झाड़ लेंगे झटका से, एक झटका से। जब गर्म रहेगा एक झटके से इसको हम झाड़ लेंगे तो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। ये देखिए, तो देखिए दोस्तों ये लास्ट वाला जो पिन है ये देखिए बिल्कुल नहीं निकल रहा है दोस्तों। तो इसको आपको क्या करना है वो भी हम दिखाते हैं। इसको उठाने के लिए आपको फिर से इसमें सोल्डर जो है वो लगाना पड़ेगा। ये देखिए ये नहीं निकल रहा है, ये देखिए फिर से मैं दिखा रहा हूँ। तो ये वाला ये देखिए नहीं निकल रहा है, तो इसमें हम जोर नहीं लगाएंगे, इसमें सिंपल सा हिसाब है दोस्तों। ये अब नहीं निकल रहा है, अब हम सोल्डर लेंगे। तो सोल्डर लेने के बाद ये देखिए, ये सोल्डर लेने के बाद इसको फिर से अच्छे से हम सोल्ड करेंगे, थोड़ा देर आयरन को पकड़ के रखेंगे। उसके बाद डी सोल्डर वायर के मदद से हम ये देखिए ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। आ, पहले वाला जो रंग था वो अंदर अटका हुआ था, ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया। अब हम इसको लिक्विड के मदद से साफ़ करके आपको दिखाते कितना अच्छे तरीके से ये निकल गया आईसी, और इसका जो फॉइल वगैरह सही है और ये बिल्कुल आप सही तरीके से इसके अंदर अभी आईसी डाल सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत लंबा हो गया, इसीलिए इस वीडियो में इसका रिपेयर हम नहीं दिखा पाए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें कैसे आईसी को डालते हैं और कैसे इसका जो रेगुलेटर है वो भी ख़राब था, आ, और रेगुलेटर को भी हम चेंज करेंगे जो कि फाइव वोल्ट का रेगुलेटर है। तो ये देखिए बिल्कुल नज़दीक से मैं दिखा रहा हूँ, एक एक फॉयल एक एक प्रिंट आप देख लीजिए कितना अच्छे से हम निकल दिया है आयरन के मदद से दोस्तों। तो आप लोग आयरन के मदद से ऐसे आप इसको साफ़ कर सकते हो, बिल्कुल ही अच्छे से निकल जाएगा। मैंने जो टेक्निक दिखाया है इस तरह आप एक एक करके पिन को बाहर निकाल सकते हो और आईसी का लेग भी नहीं टूटेगा दोस्तों। इस आईसी को आप अगर अच्छा रहता है तो इसको रीयूज़ कर सकते हो।